नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4Nation. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav को धोखा दिया है। Tejashwi Yadav जो कि महागठबंधन की सरकार में थे, नीतीश कुमार उनके साथ बिहार में महागठबंधन की सरकार चला रहे थे, लेकिन रातों रात नीतीश कुमार का मन बदल जाता है और नीतीश कुमार पलटी मारकर एनडीए में चले जाते हैं। और अब Tejashwi Yadav चाचा के दिए धोखे का बदला लेने वाले हैं। बिहार में पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav ने विभिन्न जिलों का भ्रमण करने का निर्णय लिया। जन विश्वास यात्रा के तहत 20 फरवरी को शिवहर जिला में जाएंगे। शिवहर में Tejashwi Yadav के कार्यक्रम की पुष्टि आरजेडी के जिला अध्यक्ष उपेंद्र पासवान ने की है। उस दिन Tejashwi Yadav सबसे पहले मुजफ्फरपुर के कार्यक्रम करेंगे, इसके बाद सीतामढ़ी जाएंगे और उसके बाद शिवहर जाएंगे। ध्यान रहे कि डिप्टी सीएम की कुर्सी से हटने के बाद पहली बार Tejashwi Yadav शिवहर और सीतामढ़ी जा रहे हैं। शिवहर राजद जिला अध्यक्ष उपेंद्र पासवान ने बताया कि पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav कार्यक्रम को लेकर यहां की तैयारियां तेज कर दी गई है। नेता प्रतिपक्ष का कार्यक्रम शिवहर किसान मैदान में होगा। यहां पर एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इधर चर्चाएं हैं कि शिवहर से पहले पूर्व डिप्टी सीएम मुजफ्फरपुर में 11 बजे, सीतामढ़ी में 1 बजे सभा को संबोधित करेंगे। शिवहर में 3 बजे कार्यक्रम कर मोतिहारी के लिए रवाना हो जाएंगे। मोतिहारी में उनकी यात्रा जो है वो रात्रि विश्राम होने की खबरें जो है सामने आ रही हैं। इससे पहले डिप्टी सीएम के रूप में Tejashwi Yadav सीतामढ़ी में सीतामढ़ी महोत्सव का उद्घाटन करने आए थे। 28 और 29 अप्रैल 2023 को वो आए थे। उसके बाद ये पहला कार्यक्रम है कि महोत्सव के दौरान अपने को संबोधित करेंगे, चुनावी घोषणा को दोहराएंगे। उनके सरकार बनने पर 10 लाख रोजगार की बातें कही गई थी और इस कार्य को पूरा करने के लिए उन्होंने वर्ष 2025 तक का समय मांगा था। 20 फरवरी को होने वाले कार्यक्रम में पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav क्या बोलेंगे, इसको लेकर तरह-तरह की चर्चाएं जो हैं वो हो रही हैं। हालांकि हर तरफ एक ही बात उठ रही है कि गत दिन नीतीश कुमार को राजद के छोड़ देने और भाजपा से जुड़ने कर सत्ता हथियाने को लेकर मुद्दे पर Tejashwi Yadav अधिक फोकस करेंगे। दूसरी बात होगी 10 लाख रोजगार की, जो Tejashwi Yadav ने कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो हम 10 लाख रोजगार देंगे। बिहार में नई सरकार बन गई है, बिहार में एनडीए की सरकार चल रही है। Tejashwi Yadav अब इस सत्ता में है नहीं, Tejashwi Yadav विपक्ष के रूप में खड़े हैं और ऐसे में अब सरकार पर निशाना साधने के लिए Tejashwi Yadav एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। 2024 और 25 के चुनाव को लेकर Tejashwi Yadav अब प्लानिंग कर रहे हैं। अब देखना होगा कि Tejashwi Yadav चुनाव को लेकर जो प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहे हैं, वो रणनीति उनकी कितनी क्लियर होती है, वो रणनीति कितनी उसमें सफल होती है, क्योंकि लगातार बिहार में सरकार बदलने के बाद लोग इस बात को लेकर कहीं ना कहीं नाराज भी नजर आ रहे हैं सरकार का बदलना जो है वो लोगों को भी रास नहीं आ रहा है और तेजस्वी यादव को कहीं ना कहीं इस बात का आने वाले दिनों में फायदा भी हो सकता है। लेकिन इस फायदे को तेजस्वी यादव कैसे उठाते हैं ये देखना होगा। और खास करके रोजगार जो सबसे अहम मुद्दा है, खास करके बिहार में जो लगातार नियुक्तियां दी जा रही हैं, उसको लेकर तेजस्वी यादव क्या कुछ जनसभा में बोलते हैं वो देखने लायक होगा।